हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं लाई हूँ आलू चने की सब्ज़ी की रेसिपी। आज मैंने बनाई है आलू चने की सब्ज़ी और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। मैं आलू चने की सब्ज़ी किस तरीके से बनाती हूँ, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी इसकी वीडियो। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैंने चने ले लिए हैं और चनों को रात भर भिगो कर रख दिया था अच्छे से फूलने के लिए। देखिए, चने फूलने में छः से सात घंटे लग जाते हैं, तो इन्हें अगर सुबह बनाना है तो रात को भिगो कर रख देना है। मैंने अच्छे से इन्हें धोकर एक कुकर में डाल दिया है और अब इसमें डाल दूँगी अच्छे से धोकर चार आलू। आप चाहें तो आलू छील कर भी डाल सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक और इसे उबलने के लिए रख देंगे। उबालने के लिए हमें दो सीटी लगा लेनी है और उसके बाद बिल्कुल गैस बंदी करके कम से कम आधा घंटे के लिए चने को पकने देना है। कि देखिए, चने को पकने में बहुत टाइम लगता है, तो कम से कम आधा घंटा तो इसे पकाना ही है। चने की सब्ज़ी तभी अच्छी लगती है जब चने की सब्ज़ी हमारी थोड़ी सी घुटी हुई बनी हुई होती है। तो अभी हमारे चने और आलू उबल चुके हैं, तो हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। मसाले में मैंने देखिए टमाटर ले लिया है, टमाटर को काट लिया है। अब इसमें डाल दूँगी मैं साबुत धनिया, करी पत्ता, एक साबुत लाल मिर्च। आप अगर ज़्यादा तीखा खाते हो तो दो भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हींग, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक डालेंगे, क्योंकि नमक हमने चने और आलू में उबलते टाइम भी डाला था, तो मसाले हिसाब से नमक डालना है। अभी देखिए चने हमारे अच्छे से उबल गए हैं। इस तरीके से अब चम, चमचे की हेल्प से हम इन्हें थोड़ा सा घुटा सा कर देंगे। इसमें डाल देंगे हम आलू। अभी देखिए हमारे चने अच्छे से घुट गए हैं, तो अब हम इसमें आलू डाल देंगे और इसमें मिक्स कर देंगे। आलू को हाथ से अच्छे से फोड़ लेना है मोटे मोटे पीस में, तब डालना है। अभी देखिए अच्छे से मिक्स हो गए हैं, तो अब हम अपना मसाला पीस लेते हैं। ये देखिए मसाला हमारा तैयार हो गया है। यहाँ पर मैं लहसुन प्याज का यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो मसाला अब हमारा तैयार है। इस तरीके से जब आप चने की सब्ज़ी बनाएंगे तो खाने में बहुत टेस्टी बनती है और आपको महसूस भी नहीं होगा कि इसमें लहसुन प्याज है या नहीं। अब ये देखिए, अब मैंने कढ़ाई ले ली है, इसमें चढ़ा लूँ थोड़ा सा सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे हम अपना थोड़ा सा जीरा। जीरा बहुत थोड़ा सा डालना है क्योंकि मैं पहले भी मसाले में जीरा डाल चुकी हूँ। जीरा अच्छे से चटक जाएगा तो उसके बाद हम इसमें छोड़ देंगे अपना टमाटर का पेस्ट और अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये चिकनाई ना छोड़ दे। अब ये देखिए चिकनाई इसने छोड़ दी है, तो इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हम पानी।
देखिए, चने की सब्ज़ी को स्टार्टिंग में ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं बनाना है, क्योंकि वो रखने के बाद थोड़ी सी ऐंठ जाती है तो खुद ही गाढ़ी हो जाती है तो इसलिए थोड़ा सा स्टार्टिंग में उसे हल्का सा पतला बनाना है। बाद में ठंडी होने के बाद वो खुद ही गाढ़ी हो जाती है। देखिए, सबसे ज़्यादा जो हमें है मसाले पर ध्यान देना है कि मसाला अच्छे से पक जाए, क्योंकि अगर मसाला अच्छे से पक जाता है तो सब्ज़ी का स्वाद तभी आता है। अब मसाला पक गया है तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है। इसमें उबाल आने के बाद डाल दूँगी इसमें अपने चने और आलू। अब उबाल आ गया है तो इसमें हम अब चने और आलू डाल देंगे इस तरीके से। और सिर्फ इसे पाँच मिनट पकाना है उसके बाद और सब्ज़ी हमारी तैयार हो जाएगी। ये ग्रेवी वाली चने की सब्ज़ी खाने में बहुत अच्छी लगती है तो आप भी ट्राई कीजिएगा एक बार। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो अब हमारी ये सब्ज़ी तैयार है, देखिए अच्छे से उबल भी गई है। तो अब सब्ज़ी तैयार हो गई है, अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो चलिए अब कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.